sudheer chudhari को फेक न्यूज के आरोप में प्रियांक खड़गे, जो कर्नाटक के मंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि आपके खिलाफ लीगल नेक्स्ट लीगल एक्शन लिया जाएगा। तो क्या sudheer chudhari पर फिर से एफआईआर होगी? laluyadav को फिर से जेल में डालने के लिए केंद्र सरकार ने हरी झंडी दे दी है। सोचिए आप, laluyadav तीन बार के मुख्यमंत्री, उनकी पत्नी मुख्यमंत्री, बे-, बेटा दो दो बार का डिप्टी सीएम, लेकिन आप पिछड़े हैं, किसान हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं, तो आपके साथ ये होगा। अगर आप आदिवासी आंदोलन करेंगे तो आपको नक्सलवादी कहा जाएगा। अगर आप मुसलमान हैं, अपने हकों के लिए बोलेंगे तो आपको तो आतंकवादी कहा जाएगा। अगर आप सिख हैं और अपने अधिकार के लिए बोलेंगे तो खालिस्तानी कहा जाएगा। अगर आप दलित हैं, ओबीसी हैं, हिंदू हैं, लेकिन अपने हक के लिए बोलते हैं तो आपको उग्रवादी कहा जाएगा या आपको देश तोड़ने वाला कहा जाएगा। लेकिन इस देश में एक ही तबका है जो जो कहे वो सही। सिखों का नरसंहार में लोगों को भड़काए तो भी सही, मुसलमानों का नरसंहार करवाए तो भी सही, दलित पिछड़ा आदिवासियों का अधिकार खा जाए तो भी सही, क्योंकि उसी के हाथ में मीडिया है, उसी के हाथ में जुडिशरी है, उसी के हाथ में कॉलेज यूनिवर्सिटी है, उसी के हाथ में बिजनेस है, ब्यूरोक्रेसी है। सोचिए किस तरह से झारखंड में हेमंत सरकार ने सबसे बड़ी गलती कर दी है। ट्रांसजेंडरों को उन्होंने ओबीसी में दाखिल किया है। हो सकता है कि अगला चुनाव में उसको उनकी सजा मिले और ओबीसी नाराज हो जाए। मैं फिर कह रहा हूं, ट्रांसजेंडरों में भी सबसे ज़्यादा कौन है महामंडलेश्वर, किसके इशारे पर ये काम होता है? मोदी सरकार ने एक योजना लाई थी, स्टैंड अप इंडिया। दलित पिछड़े को उसमें लोन मिलना था। सरकार ने ये गलती कर दी है, जो पॉलिसी बनाने वाले हैं ना बहुत शातिर हैं। उन्होंने कहा कि इसमें महिलाओं को डाल दो, और जैसे उन्होंने महिलाओं को डाला, सारे जनरल कैटेगरी की महिलाओं ने वो पैसा उठा लिया, बिजनेस करने लगी। जैसे महिलाओं को आरक्षण मिलेगा, अगर उसमें एससी एसटी ओबीसी महिलाओं को आरक्षण अलग से नहीं मिला तो सारे जनरल की महिलाएं ले जाएंगी वो आरक्षण। ये उसी तरह से ट्रांसजेंडर को ओबीसी में डाल दिया गया है, सारे सवर्ण ट्रांसजेंडर वो सीटें ले जाएंगे। लेकिन इस पर बोलेगा कौन, सवाल तो ये है। चंद्रशेखर आजाद संविधान बचाओ यात्रा निकालने वाले हैं मध्य प्रदेश से, वो भी खबर बताऊंगा। तो वो तमाम बड़ी खबरें, और मध्य प्रदेश में आरएसएस के लोगों ने एक नई पार्टी बना ली है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मध्य जम्मू कश्मीर में चुनाव क्यों नहीं हो रहा है, चुनाव होना चाहिए जल्दी से जल्दी। तो वो तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है, जिसमें भय, भूख, भ्रष्टाचार है, जो सत्ता से सवाल पूछता है, ये बुलेटिन देखिए, आपको और कुछ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. तो सबसे पहले और सबसे बड़ी खबर, कर्नाटक में अल्पसंख्यकों को सब्सिडी लेकिन हिंदुओं को नहीं, ये सुधीर का जो न्यूज़ थी इसको लेकर प्रियांक खड़गे ने कहा है कि आप मिसलीड कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं और हम आपके खिलाफ केस दर्ज करेंगे। प्रशांत टंडन ने कहा है कि legal action must be taken, जल्दी से लीजिए और इनको जेल में डालिए। अब आप कल्पना कीजिए उन पत्रकारों का क्या होगा अगर गलती से बीजेपी की सरकार चली गई तो रुबिका लियाकत, स्मिता प्रकाश या सुशांत सिन्हा का क्या होगा जो राष्ट्रपति भवन में द्रौपदी मुर्मू जी के साथ साथ सऊदी अरब के प्रिंस से मिल रहे हैं। दिन भर जो लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं वो वहाँ मुस्लिम प्रिंस से मिल रहे हैं। अब मुझे लगता है कि जो परंपरा की शुरुआत यूपी से हुआ था, सबसे पहले प्रशांत कनौजिया को जेल में डाला गया, दलित समाज का युवा पत्रकार जिसने तय किया कि अब मैं पत्रकारिता नहीं राजनीति करूंगा, वो जयंत चौधरी, सबसे पहले उनको जेल में डाला गया। सोचिए, सबसे पहला निशाना दलित बना। हम लोग को रोज गाली धमकी एफआईआर दी, कर दी जाती है। उसके बाद सोचिए, कन्न एक हाथरस के रिपोर्टिंग के लिए जा रहे थे, उस पत्रकार को गिरफ्तार किया गया। उसके बाद बिहार सरकार ने यूट्यूबर मनीष कश्यप को इसलिए जेल में डाला क्योंकि पुख्ता सबूत था कि वो फेक न्यूज़ फैला रहे थे, फेक वीडियो बना रहे थे, ड्रामाटाइज वीडियो बना रहे थे, मतलब झूठ मूठ के लोगों के नाक मुंह पर पट्टी बांधकर, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप ऐसा वीडियो बनाते हैं और आप खुद को पत्रकार कहते हैं और आप हमसे जमानत मांगने आए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी जमानत खारिज कर दी है। सोचिए, तो फेक न्यूज पर सवाल यह है कि अगर ये सरकार बदल गई तो इन पत्रकारों का क्या होगा। देखते हैं इस मामले में सुधीर चौधरी के साथ क्या होता है, जो सबसे बड़ा सवाल है। एक बड़ी गलती हो रही है हेमंत सोरेन से। ओबीसी कैटेगरी में वो ट्रांसजेंडरों को डाल रहे हैं। इसका सबसे ज़्यादा खामियाजा ओबीसी को भुगतना पड़ेगा क्योंकि सारे ट्रांसजेंडर जनरल कैटेगरी के वो रिजर्वेशन ले जाएंगे और 50 परसेंट पचपन परसेंट वहाँ भी आबादी है ट्रांस ओबीसी की, और 50 परसेंट में 35-40 परसेंट ट्राइबल हैं। फिर उनको लगता है कि मुस्लिम और ईसाई वोटों से उनका काम चल जाएगा। तो हेमंत सोरेन के जो भी सलाहकार हैं, मैं फिर कह रहा हूँ, बहुजन नेताओं के जो सवर्ण सलाहकार होते हैं ना, उनको अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मरवाते हैं। हेमंत सोरेन जी जागरूक हो जाइए, ओबीसी को रिजर्वेशन आपको 27 परसेंट करना है, कैप हट गया है, अपने इकोनॉमिक वीकर सेक्शन लागू कर दिया, हो सकता है कि आपको लेना का देना ना पड़ जाए। कर्नाटक सरकार को बदनाम करने और समुदाय के बीच में तनाव बढ़ाने के जुर्म में सुधीर तिवारी को तुरंत जेल भेजा जाना चाहिए। रितु चौधरी ये कांग्रेस के नेता हैं, इन्होंने ये ट्वीट कर दिया है। देखते हैं इस पर क्या होता है। एक एक खबर का विश्लेषण सुनिए और ये वो बहुत ज़रूरी खबर है। प्रियांक खड़गे ने जैसी ट्वीट किया, प्रशांत ने कहा कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। और ये है सुब्रमण्यम स्वामी, भाई साहब मोदी जी से 36 का इनका आंकड़ा है और ये लगातार बीजेपी सरकार पर हम अब कह रहे हैं चीन ने हड़पी लद्दाख की 4607 वर्ग किलोमीटर जमीन।
ये कह रहे हैं कि अब वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। कई मामलों में सुप्रीम कोर्ट जाते रहे हैं। अब ये कह रहे हैं, और ये देखिए इस शख्स को पहचान लीजिए, साधु है, अपने आप को कहता है। मंदिर का पुजारी पर गंभीर आरोप लगे। खंडवा एमपी में, वो बच्ची की तस्वीर हम नहीं दिखा सकते हैं, खंडवा एमपी में पवित्र सिटको नाम के पुजारी एक मासूम एससी बच्ची के पीछे पड़ा था, उसे गालियां देता था और विरोध करने पर जान से मारने की धमकी देता था। इस हैरेसमेंट से तंग आकर बच्ची अब नहीं रही। इस शख्स पर आरोप लगा है, देखते हैं इस पर क्या होता है। और laluyadav की ये तस्वीरें वायरल हो रही है। लालू जी आप पर केस चलाने की मंजूरी केंद्र सरकार ने दी है। आप करोड़ों गरीबों की आवाज़ हैं, आपकी आवाज़ में मजलूमों की आवाज़ शामिल है। भारत के नेल्सन मंडेला के सामने फासिस्ट नहीं टिक पाएंगे, उनको झुकना होगा। सोचिए, इस देश में करोड़ों अरबों रुपए लेकर, दस दस हज़ार करोड़ लेकर लोग नाच रहे हैं अमेरिका लंदन में, और laluyadav को फंसाया जा रहा है। क्या laluyadav से राजनीति का बदला नहीं लिया जा रहा है? आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। तस्वीरें हैं ग्रेटर नोएडा से, दिल्ली एनसीआर से, जहां किसानों ने लाल झंडा लेकर आज बड़ा प्रदर्शन किया, आंदोलन किया। कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा, हमारी कोशिश है कि दिखाते हैं। और एक वीडियो हमने बनाया, अभी देखिए, ये वो पत्रकार हैं जो दिन भर भारत के मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते हैं, धर्म की राजनीति को बढ़ावा देते हैं, हिंदू मुस्लिम करते हैं। rubikaliyaquat, सुशांत सिन्हा, स्मिता प्रकाश, और ये लोग प्रिंस क्राउन से मिल रहे हैं जो खुद मुस्लिम समाज से हैं, वो भी राष्ट्रपति भवन में। तो ये भी social media पर वायरल है। कन्हैया कुमार ने इसको लेकर ट्वीट किया है। अपने देश के मुसलमानों को दिन रात गालियां देते हैं और विदेशी मुसलमानों को से लाइन लगकर हाथ मिलाते हैं। कहाँ से लाते हैं इनका इतना हिपोक्रेसी? अंग्रेजी बोल दे रहा हूँ, अच्छा लग रहा है। और social media पर जो तमाम खबरें वायरल है वो मैं आपको बता रहा हूँ। सोचिए, आपको पता है g20 की खबर निकल कर आई है, एसटी की खबर है, हम वीडियो नहीं दिखा रहे हैं। मोदी सरकार ने g20 मैगजीन में मुगल शहंशाह अकबर को शांति एवं लोकतंत्र का लीडर बताया है। अब भक्त क्या कहेंगे? और social media पर जो तमाम बड़ी खबरें हैं, MONUMAESAR को हिरासत में, जुडिशियल कस्टडी में 14 दिनों के लिए भेज दिया गया है। फिलहाल उनकी गिरफ-, उसकी गिरफ्तारी आईटी एक्ट में हुई है, लेकिन अब राजस्थान पुलिस रिमांड पर लेने की कोशिश कर रहा है। मोदी जी ने गरीबी मिटाई नहीं छुपाई है, पहले गुजरात में और अब दिल्ली में। हंसराज मीना ने ट्वीट किया जो social media पर वायरल है। सपा के नेता आईपी सिंह का ट्वीट है, यूपी में डर लगता है अखिलेश यादव को। मिर्जापुर याद है वो मिर्जापुर, मिर्जापुर में बैंक के बाहर सरेआम गार्ड की ऐसी तैसी करके 22 लाख रुपए की लूट है। ये भी social media पर वायरल है। गार्ड अब नहीं रहे और उनको वो लिखा इस तरह से, स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर में सबसे बड़ी भव्य मूर्ति किनकी होती है, जो लोग अंदर गए हैं वही बताएंगे। घनश्याम पांडे उर्फ स्वामी नारायण। तो सोचिए, इस देश में जितने, अ, तमाम जो संस्था, जो इस तरह के धार्मिक जो आ, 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 संगठन बनाए गए हैं, उस सब के पीछे ब्राह्मण समाज के लोग हैं, लेकिन वो अपना नाम बदल लेते हैं समय समय पर। वो ऐसा नाम रखते हैं जिससे उनकी जाति पता न चले। स्वामी नारायण जो है वो भी ब्राह्मण समाज से थे। ऐसे तमाम जो आर्य समाज, ब्रह्म कुमारी, ये सबके संस्थापकों को आप देखेंगे, इन लोगों ने कोई हिंदू समाज के नाम से संगठन नहीं बनाया, लेकिन इन सब के पीछे आप देखिएगा, भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जन्मभूमि महू से इंदौर से 19 सितंबर को मध्य प्रदेश में प्रारंभ होने वाली संविधान बचाओ यात्रा, ये बड़ी यात्रा संविधान बचाओ यात्रा शुरू करने जा रहे हैं। और चुनाव जीतने के लिए बीजेपी आरएसएस नरसंहार भी करवा सकती है। मेरी सलाह है कि राम मंदिर की सुरक्षा एनएसजी को दी जाए और भक्तों को जेड प्लस सुरक्षा, प्रकाश अंबेडकर ने कहा है। इसी तरह की सम, अ, अ, जो अ, कयास हैं वो उद्धव ठाकरे लगा चुके हैं। और MONUMAESAR को नूह कोर्ट में पेश किया गया, चौदह दिन को उनको रिमांड पर जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है। और दिन रात भारतीय मुसलमानों को आतंकवादी और देशद्रोही कहकर पुकारने वाले स्टार एंकर सऊदी अरब, सऊदी राजकुमार से मिलने के लिए लाइन लगाकर हाथ जोड़कर बेताब नजर आए। ये ये बेशर्मी जरूरी है या मजबूरी है? आरफा खानम शेरवानी ने कहा है, इस तरह के आरोप लगाए हैं, सवाल तो जायज बनता है। किन्नरों में जाति होती है, लक्ष्मी नारायण त्रिपाठी को ही किन्नर महामंडलेश्वर बनाया गया है। तो सोचिए, ये दिलीप मंडल ने मोर्चा खोल दिया है, वो आज डिस्कस भी करने वाले। मुझे लगता है कि ये बड़ी गलती हो रही है हेमंत सोरेन से, उनको कंसीडर करना चाहिए। जी ट्वेंटी समिट में बेस्ट ड्यूटी के लिए अमरोहा के रवि हुए सम्मानित। सोचिए, ये रवि वाल्मीकि ने अहम भूमिका निभाई है, अलीपुर कुई निवासी। वह रक्षा मंत्रालय के सीनियर असेंबली में सेक्शन ऑफिसर हैं और उन्हें समिट की समाप्ति पर बेस्ट ड्यूटी के लिए मेडल देकर सम्मानित किया गया है। अमरोहा के गांव अलीपुर निवासी चंद्रपाल सिंह वाल्मीकि के पुत्र रवि वाल्मीकि साल 2012 में रक्षा मंत्रालय के सिविल डिफेंस के सदस्य हैं। शानदार काम किया उन्होंने। और मणिपुर में फिर से हिंसा लगातार जारी है, तीन लोग फिर से नहीं रहे, ये भी बड़ी खबर है। और ये तस्वीरें दिन रात भारतीय मुसलमानों वाला जो है वो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल है। और ईवीएम को लेकर क्रांति कुमार ने लिखा, ईवीएम जैसी जादुई मशीन है कि उपचुनाव में विपक्षी दलों को जिता देती है, लोकसभा चुनाव में बीजेपी को जीत दिला देती है। तो ये भी सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। और सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और ये देखिए, आजमगढ़ में मौर्य दंपति पर चाकुओं से हमला किया गया है। अभिमन्यु मौर्य को गंभीर चोटें आई है। स्वामीनाथ पांडे, विपुल पांडे सहित पांच गुंडों ने मिलकर घटना को अंजाम दिया है। ये भी सोशल मीडिया पर है। और सुधांशु त्रिवेदी का एक ट्वीट देखिए, ये बताओ जली किसकी होगी। ये है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इनका वो पता नहीं फेक अकाउंट है ट्विटर, लेकिन सुधांशु त्रिवेदी के नाम से है। पिक्चर ऑफ जी ट्वेंटी, उसको जसोदा बेन जी की नवेंदु ने इस पर रिप्लाई किया है, तो उनके फैमिली को भी इस तरह के शामिल किया। और ये तस्वीरें कल से वायरल है। ये डी डॉक्टर ऋचा राजपूत है, स्क्रीनशॉट देख लीजिए।
चूल्हे पर खाना बनाते हुए इन्होंने तस्वीरें शेयर की थी। लोग पूछ रहे हैं कि उज्ज्वला योजना कहाँ है। तो ये तमाम तस्वीरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. सोचिए, सुब्रमण्यम स्वामी कहते हैं कि मैं बहुत लिबरल हूँ। सुब्रमण्यम स्वामी का कहना है कि उनकी पत्नी पारसी है, उनकी भाभी यहूदी हैं, उनकी बेटी ने अशरफ मुस्लिम से विवाह किया। इतनी विविधता के बावजूद लोग उन्हें कट्टर हिंदू कहते हैं। पारसी, यहूदी, अशरफ मुस्लिम स्वयं को ऊंच मानते हैं। इन परिवार में ओबीसी, एससी, एसटी से रोटी बेटी का रिश्ता नहीं। तो सोचिए, ब्राह्मण समाज में पारसी चलेगा, मुस्लिम अशरफ मुस्लिम चलेगा, लेकिन एससी, एसटी, ओबीसी नहीं चलता। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हिंदू बनने से पहले ये तमाम चीज़ें आप सोचेंगे तो आपको पता चलेगा। नवीन कुमार नंदन ने एक ट्वीट किया, हरियाणा पुलिस MONUMAESAR भी सोशल मीडिया पर वायरल है, आप लोग को तय करना है। ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल है। दिन दहाड़े नोएडा में कैसे चैन स्नैचिंग और ये बेरोजगारी ने और करप्शन को बढ़ा दिया है, जो सोशल मीडिया पर वायरल है। ये तमाम खबरें आपके लिए बहुत ज़रूरी है और जो आज सबसे ज़्यादा वायरल है। कुछ ट्विटर फेसबुक पर मैं पोस्ट पढ़ के बताऊंगा कि बहुजन समाज के लोग कितना जागरूक हैं और वो ऐसे पोस्ट लिख रहे हैं जिसका सवाल का जवाब शायद ही किसी के पास हो। ये सब लिखा जाना चाहिए और पढ़ा जाना चाहिए। और सोचिए, सोशल मीडिया पर जो वायरल है वो मैं आपको बता रहा हूँ और इसलिए मैं कहता हूँ कि सोशल मीडिया ही, ईवीएम भी विदेशी है, यह भी भारत में बैन होना चाहिए। अच्छे दिन वाला गुजरात देश में आज शिक्षा के क्षेत्र में अठारहवें स्थान पर है, बाकी तो सब जुमले थे, भारत नाम का अचार डालते रहो। हमारी टक्कर ऐसे लोगों से है जो दूध को बहा देते हैं, घी को जला देते हैं और मूत को पी जाते हैं। हम तो भूखे पेट सो जाएंगे, हमारा बच्चा सो पाएगा, दिल्ली की एक मजदूर। तो तमाम ये सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें जो, जो लोग शॉर्ट्स लिखते रहते हैं। और सोचिए किस तरह के इस यहाँ आस्था भी अजीब अजीब है। एक मंदिर में शराब चढ़ाया जाता है, मुझे नहीं पता ये कहाँ के मंदिर हैं, लेकिन इस तरह की भी तस्वीरें हैं, हम सब तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं सोशल मीडिया पर। तो ये तमाम खबरें थी जो आपके लिए मैं लेकर आया था। क्या ये खबरें आपके लिए ज़रूरी है कि नहीं, सरोकार है कि नहीं, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मध्य प्रदेश में बीजेपी को झटका लग रहा है, आरएसएस के गुटों ने एक अलग से पार्टी बना ली है। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी जो सोशल मीडिया पर वायरल है, आपके लिए ज़रूरी है। टीवी अखबार इसको नहीं दिखाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो टीवी अखबार आपको छुपाता है वो हम आपको दिखाते हैं। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।